सो हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel saxena cp classes में। दोस्तों, आज जो आप लोगों का आखिरी जो प्रश्न पत्र है शांति शिक्षा, उसके लेकर के हम आए हुए हैं पूरा। सबसे पहले मैं आप लोगों को लघु उत्तरीय प्रश्नों को कराऊंगा, इसके बाद अति लघु, इसके बाद बहुविकल्पी, पूरा खटाखट आप लोगों का एक घंटे के अंदर आप लोगों का पूरा कवर कर देंगे मेरे दोस्तों। तो चलिए हम आप लोगों का शुरू करते हैं जल्दी जल्दी करके। आपका देखिए पहला आपका प्रश्न आ जाता है, शांति शिक्षा का अर्थ एवं परिभाषा लिखिए। तो देखिए क्या होता है, देखिए शांति शिक्षा का तात्पर्य शारीरिक, मानसिक एवं आध्यात्मिक विकास की विरोध, विद्वेष एवं विभेद रहित शिक्षा, जहां संशय और भय नहीं है वहीं शांति है। शांति से तात्पर्य होता है दोस्तों परिवार, समाज, देश व विश्व में झगड़े, फसाद, संघर्ष, मारपीट, आतंक का अंत। अतः सभी स्तर पर प्रेम व सौहार्द विचारों में सामंजस्य स्थापित होना। वैदिक काल में शांति शब्द का प्रयोग कई अर्थों में होता था, जैसे बुरे प्रभाव से दूर होने की अवस्था, बुरे प्रभावों को दूर करने के साधन यथा जल, वैदिक मंत्र या सूत्र तथा शांतिकृत। आज राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति की आवश्यकता है। प्राचीन काल से ही भारत में शुभ कार्यों में शांति का पाठ का विधान रहा है। डॉक्टर राधाकृष्णन के अनुसार शांति का अर्थ है दूसरों के प्रति सद्भाव तथा उन लोगों से समझौता जो धर्म की दृष्टि से भिन्न है एवं दूसरों की भावनाओं की कद्र करना जिनकी उपासना हमसे भिन्न है, यही सद्भावना है, यही शांति है। आगे आपका आ जाता है दोस्तों, देखिए कि शांति शिक्षा की आवश्यकता का क्या औचित्य है, इस प्रकाश पर आप लोगों को प्रकाश डालना है। तो देखिए वर्तमान में शांति के लिए शिक्षा की आवश्यकता वैयक्तिक, सामाजिक या राष्ट्रीय, वैश्विक और पर्यावरणीय स्तरों पर सिद्ध होती है। एक प्रकार से कहा जा सकता है कि समस्त मानव जीवन की प्रकृति को उन्नत बनाने की दृष्टि से आज शांति शिक्षा की आवश्यकता सर्वाधिक आवश्यकता है। अब आगे आपका आ जाता है शांति शिक्षा की अवधारणा को स्पष्ट करिए। शांति शिक्षा की अवधारणा क्या है, देखिए शांति शिक्षा से अभिप्राय ऐसी शिक्षा से है जो व्यक्ति में ऐसे मूल्यों, कौशलों, अभिवृत्तियों का समावेश कर, करे जिससे उन्हें दूसरों के साथ सौहार्दपूर्ण व्यवहार रखने वाले एवं उत्तरदायी नागरिक बनने में मदद मिले। ऐतिहासिक दृष्टि से नैतिक शिक्षा में मूल्य शिक्षा के लिए पूर्वज है, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि ये शांति शिक्षा के लिए आधार है। शांति शिक्षा मूल्यों के उद्देश्य को ठोस ठोस रूप देती है और उनके आंतरीकरण को क्या करती है, प्रेरित करती है। तो यही सब आप लोग दोस्तों अपने बारे में उसको लिख सकते हैं। आगे आपका आ जाता है देखिए कि वैश्विक दृष्टि से शांति शिक्षा की आवश्यकता को आप लोगों को सिद्ध करना है। तो वैश्विक दृष्टि से शांति शिक्षा की आवश्यकता सिद्ध करना, देखिए तो विश्व में कई राष्ट्र हैं, उनमें भौतिक, सामाजिक, आर्थिक आदि तमाम प्रकार की असमानताएं दिखती हैं। कई बार एक ही राष्ट्र में विभिन्न भूरचनाएं, जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति, जीव जंतु आदि दिखाई पड़ते हैं। इन सब भिन्नताओं का प्रभाव वहाँ के निवासियों के रंग, रूप, विकास, स्वभाव आदि पर भी दिखाई देता है। कोई राष्ट्र अपनी वैज्ञानिक प्रगति के कारण या प्राकृतिक संसाधनों के कारण किसी अन्य कारण से अधिक प्रगति कर जाता है वहाँ जीवन की सुविधाएं अधिक हो जाती हैं। अपनी प्रगति के कारण कुछ राष्ट्र विकसित राष्ट्र माने जाने लगते हैं तो कुछ विकासशील राष्ट्रों में इस प्रकार असमानता के कारण ऊंच नीच का भाव पनपने लगता है। वे दूसरे कम विकसित राष्ट्र पर अपना प्रभुत्व स्थापित करने की चेष्टा करने लगते हैं। इससे परस्पर वैभव उत्पन्न होने लगता है, वैमनस्य उत्पन्न होने लगता है। यह स्थिति किसी भी राष्ट्र के लिए उचित कही नहीं जा सकती है। तो इसी के बारे में आप लोगों का डिटेल में बस आप लोगों को लिखना है मेरे दोस्त। आगे आपका आ जाता है दोस्तों, देखिए किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा जा सकता है। शांति शिक्षा की आवश्यकता को स्पष्ट करिए। तो शांति शिक्षा की आवश्यकता क्यों है दोस्तों, कि अगर एक समाज की अगर हमको सही रूप से रचना करना होगा तो उसमें हमको शांति की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। और इस किस, किस प्रकार से है, तो वही बात बोल रहा है। देखिए शांति शिक्षा के लिए वर्तमान आवश्यकता के औचित्य में कोई संदेह नहीं किया जा सकता, क्योंकि वर्तमान में शांति की विश्व में सर्वाधिक आवश्यकता है। इससे कोई भी क्षेत्र छूटा नहीं है, चाहे वह विकसित हो या विकासशील। शांति शिक्षा की आवश्यकता को विभिन्न दृष्टियों से समझा जा सकता है। ये निम्नवत हैं: वैयक्तिक दृष्टि, सामाजिक दृष्टि, वैश्विक दृष्टि और पर्यावरणीय दृष्टि। अब प्रत्येक में से संदर्भ पर विचार करिए। वैयक्तिक दृष्टि क्या होता है दोस्तों, क्या होता है देखिए, वैयक्तिक स्तर पर शांति शिक्षा की बहुत आवश्यकता है। व्यक्ति में ऐसे अभिवृत्तियों, मूल्यों, कौशलों का विकास किया जाना आवश्यक है जिससे वे शांति के प्रति सजग हों, उनकी आवश्यकता समझें, उनके अनुकूल आचरण करें और शांति की स्थापना में सहयोग भी प्रदान करें। असामाजिक दृष्टि क्या होता है, देखिए व्यक्तियों से मिलकर समाज बनता है। मोटे तौर से यह स्वीकार किया जा सकता है कि एक राष्ट्र में रहने वाले व्यक्ति एक समाज का गठन करते हैं। जैसे उद्देश्य विशेष अनुसार समाज का गठन करते देखा है, जैसे कृषक समाज, वैश्य समाज, क्षत्रिय समाज। अब देखिए वैश्विक दृष्टि क्या है, देखिए आगे आपका जाता है, देखिए वैश्विक दृष्टि आप जान देखिए क्या है, विश्व में कई राष्ट्र हैं, उनमें भौतिक, सामाजिक, आर्थिक आदि तमाम प्रकार की समानताएं दिखती हैं। ये आपका वैश्विक दृष्टि है। जैसे कि एक ही जगह के मतलब कि कभी कभी आप ये देखते हैं, देखिए कि एक ही जगह पर आप देखें कि लोगों की जलवायु जैसे हो जाती है, जैसे आपका जैसे कि इंडिया ही है, हिंदुस्तान में ही है, चेरापूंजी में बहुत ज़्यादा वर्षा होती है लेकिन किसी जगह पे नहीं होती है, तो ये जलवायु का परिवर्तन हो जाता है दोस्तों। वहाँ के लोगों की बोली भाषा जो है आप लोगों का अलग अलग परिवर्तित रहेगा, तो वही होता है दोस्तों। पर्यावरणीय दृष्टि से मतलब दोस्तों व्यक्ति, राष्ट्र एवं विश्व प्राकृतिक पर्यावरण से आच्छादित है। प्राकृतिक वातावरण में भूरचना, जलवायु, प्राकृतिक वनस्पति, जीव जंतु, प्राकृतिक संसाधन आदि सभी आ जाते हैं। इस समय पर्यावरण का एक परस्पर संबंध दिखाई पड़ता है। यही सब है दोस्तों आपका पर्यावरण दृष्टि। आगे आपका जाता है दोस्तों व्यक्तित्व की परिभाषा पूछ रहा है, तो व्यक्तित्व की परिभाषा क्या होता है, देखिए आरबी कैटल के अनुसार देखिए कि व्यक्तित्व वह है जिसके द्वारा हम यह भविष्यवाणी कर सकते हैं कि कोई व्यक्ति किस परिस्थिति में क्या करेगा। या एच जे आइजैक आई जैंक्स के व्यक्ति तो व्यक्ति के चरित्र, स्वभाव, बुद्धि और शारीरिक बनावट का थोड़ा बहुत ऐसा स्थायी और स्थिर संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करता है। आगे आपका पूछा जाता है, देखिए व्यक्तित्व का अर्थ स्पष्ट करते हुए किसी एक गुण का वर्णन करिए। तो व्यक्तित्व क्या होता है दोस्तों? व्यक्तित्व शब्द अंग्रेजी शब्द पर्सनालिटी है। क्या दोस्तों? जो व्यक्तित्व शब्द है अंग्रेजी के शब्द किससे? पर्सनालिटी से आपका बना है। यह देखिए लैटिन भाषा के शब्द परसोना से बना है, जिसका अर्थ है मुखौटा। अब मुखौटा का आशय उस वेशभूषा एवं मुख पर लगाए जाने वाले चेहरे से जिसे पहनकर कलाकार रंगमंच पर अभिनय करते हैं। इस प्रकार पर्सनालिटी का शब्द शाब्दिक अर्थ व्यक्ति के बाह्य रंग रूप व आचरण को व्यक्त करता है। तो यही देखिए व्यक्तित्व का अर्थ यही देखिए आज व्यक्ति जो बोल सकते हैं व्यक्तित्व मात्र शाब्दिक अर्थ तक सीमित नहीं है। व्यक्तित्व एक सापेक्ष विपेक्षता है जिसे विद्वानों ने अपने अपने ढंग से देखा और उसे परिभाषित करने का प्रयास किया। व्यक्तित्व को समझने के लिए विद्वानों द्वारा इसकी प्रस्तुत परिभाषाओं का अवलोकन आवश्यक है। कहाँ कतिपय परिभाषाएं प्रस्तुत की जाती हैं। वुडवर्थ के अनुसार देखिए व्यक्तित्व के व्यवहार की एक समग्र विभिन्नता ही महत्व होता है। तो वुडवर्थ के अनुसार देखिए आपका पूछा जा सकता है वुडवर्थ के अनुसार व्यक्तित्व का परिचय दीजिए, या फिर उन्होंने कहा बहुविकल्पी भी पूछा जा सकता है। देखिए तो वुडवर्थ के अनुसार व्यक्ति के व्यवहार ही एक समग्र विशेषता ही व्यक्तित्व है। स्वयं के शब्दों में देखिए व्यक्तित्व व्यक्ति की उन प्रवृत्तियों एवं अभ्यासों का समन्वय जिसके कारण वह अपने को समाज के अन्य व्यक्तियों से अलग कर पाता है। और गिलफोर्ड के अनुसार देखिए व्यक्ति के विशेषकों के विलक्षण स्वरूप को उसका व्यक्तित्व माना जाता है। डेसिल के अनुसार देखिए व्यक्तित्व व्यवहार प्रवृत्तियों का एक समग्र रूप है जो व्यक्ति के सामाजिक समायोजन में अभिव्यक्त होता है। आइजेंक के अनुसार देखिए व्यक्ति के चरित्र, स्वभाव, बुद्धि तथा शरीर गठन द्वारा निर्मित अपेक्षाकृत उस स्थायी या टिकाऊ व्यवस्था को व्यक्तित्व कहा जाता है जिस पर उसका वातावरण के विलक्षण समायोजन निर्भर हो। आगे आपका कैटल के अनुसार देखिए व्यक्तित्व वह गुण है जिसके आधार पर भविष्य कथन करना संभव हो कि व्यक्ति किसी भी किसी दी हुई परिस्थिति में किस तरह का आचरण प्रदर्शित करेगा। अगला आपका बन जाता है दोस्तों देखिए इस तरीके से कि स्नायु विकृति से संबंधित कार्य व्यवहार पर प्रकाश डालिए। देखिए पूरा आप लोगों का प्रकृति से जुड़ा हुआ है, तो प्रकृति से जो आप करते हैं मेरे दोस्तों, जो आप समझते हैं उसी को आप लिख करके आ जाइएगा, बढ़िया नंबर आप पाएंगे मेरे दोस्तों। देखिए यहाँ पर कह रहा है व्यक्तित्व के पांच बड़े गुण बताइए या स्नायु विकृति से संबंधित कार्य व्यवहार पर देखिए। वही देखिए व्यक्तित्व के स्वरूप की व्याख्या करने के लिए कई उपागमों का प्रतिपादन किया गया है। इसमें विशेष उपागम एक प्रमुख उपागम है। इसके अनुसार व्यक्ति का व्यवहार व्यक्तित्व के विभिन्न विशेषकों द्वारा नियंत्रित होता है जो प्रत्येक व्यक्ति में मौजूद होते हैं। व्यक्तित्व के विशेषकों का अवयवी गुणों के निर्धारण में आल्फोर्ड एवं कैटेल ने उल्लेखनीय कार्य किया। इस संबंध में यह प्रश्न फिर भी सामने आता था कि मानव व्यक्तित्व के प्रमुख विशेषक कारक या पक्ष होते हैं। इस दिशा में कई मनोवैज्ञानिकों ने कार्य किया और अब दिशा में सहमति दिखाई दी। तुपस एवं क्रिस्टल, गोल्डबर्ग, कोस्टा एवं मैकक्रे होगान आदि वैज्ञानिक के शोधों के आधार पर यह स्वीकार किया जाने लगा कि व्यक्तित्व के पांच गुण हैं जो निम्न हैं। कौन कौन सा? खुलापन, बहिर्मुख, बहिर्मुखा, चैतन्यता, सहगमिता और स्नायु विकृति, ये सभी हैं। और इसे देखिए आपका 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 अलग अलग डिफिनीशन किया। देखिए खुलापन क्या आता है, व्यक्ति के इस पहलू या बीमा में काल के लिए सम्मान, जोखिम उठाने वाला, सामान्य से हटकर विचार वाला, उत्सुकता एवं अनुभवों की विविधता दिखाई पड़ती है। खुलापन व्यक्ति को बौद्धिक उत्सुकता, सहनशीलता, नवीनता, ग्रहणशीलता में विविधता का स्तर बताता है। यह कल्पनाशील, स्वतंत्र और विविधतापूर्ण क्रियाओं को नियमित रूप से करने की वरीयता को स्पष्ट करता है। खुलापन एक द्विध्रुवीय बीमा माना जाता है। इसमें उच्च खुलापन अपने वैद्यिक संति के इसी के बारे में। अब आगे देखिए इसी तरीके से देखिए आपका चैतन्यता हो जाएगा। देखिए व्यक्ति की बीमा देखिए व्यवस्थित एवं विश्वसनीय होने की प्रवृत्ति बनाती है। ऐसे लोग प्रायः स्व अनुशासन का पालन करने वाले, जिम्मेदारी से काम करने वाले, परिश्रमशील, नियमित, योजनाबद्ध ढंग तरीके से, ये चैतन्यता है। देखिए बहिर्मुखी का है। देखिए व्यक्ति का यह पक्ष ऊर्जा, सकारात्मक संवेग, सामाजिक दूसरों के साथ रहने में उत्प्रेरण प्राप्त करने वाला, बातूनी, कर्मठ, चुस्त, उत्साह, दृढ़ता आदमी प्रवृत्ति बताता है। इसी तरीके से दोस्तों आप लोग अपने भाषा में अगर इसको आप लिखेंगे कोई दिक्कत नहीं होगा, बढ़िया आप लोगों का नंबर मिलेगा। आगे आपका जाता है दोस्तों इंपॉर्टेंट है। देखिए व्यक्तित्व में सहमति जनता की क्या उपयोगिता है। तो दोस्तों सहमत जनता के अनुसार एक परिस्थिति के व्यक्ति सहयोगी, दूसरों पर विश्वास करने वाला, उदार, सीधा। सहमति जनता मतलब देखिए सहमति से है, सीधा सादा, उत्तम प्रकृति आदि से संबंधित व्यवहार दिखाता है। तो दूसरी परिस्थिति में वह असहयोगी, शंकालु, चिड़चिड़ा, जिद्दी तथा बेरहम आदि बनकर के व्यवहार करता है। आगे पूछ रहा है देखिए धार्मिक विविधता से पूर्ण भारत में धार्मिक सहिष्णुता क्यों आवश्यक है। तो इस पे भी आप लोग अपने जानते ही आप समाज में जो है हम अपनी जो है कुरीतियाँ हैं, तमाम प्रकार की चीज़ें उसी पर लिखना है। देखिए यहाँ बोल रहा है भारत में विभिन्न धर्मों के लोग रहते हैं। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में सभी धर्मों के लोगों ने मिलजुल कर भाग लिया था। स्वतंत्र होने के बाद देश में जो संविधान अपनाया गया था उसमें उसमें इसलिए भारत को एक पंथ निरपेक्ष राज्य के रूप में स्वीकार किया गया था। पंथ निरपेक्षता का आशय धर्म का विरोध या नास्तिकता नहीं है। पंथ निरपेक्ष राज्य का आशय यह है कि राज्य किसी धर्म को कोई वरीयता नहीं देगा, अर्थात धर्म के आधार पर लोगों में कोई भेदभाव नहीं किया जाएगा। संविधान के नागरिकों को धर्म और उपासना की स्वतंत्रता का आश्वासन दिया गया है। संविधान में धर्म के विषय में कई प्रावधान हैं। संविधान में धर्म का स्वतंत्रता का अधिकार व्यक्ति के मूल अधिकारों के अंतर्गत रखा गया। संविधान के अनुच्छेद 25, 26, 27, 28 में धर्म के संबंध में व्यवस्थाएं हैं। अनुच्छेद 25 में अंतःकरण की और धर्म के अवाध रूप में मानने, आचरण और प्रच, क्या है, प्रचार करने की स्वतंत्रता है। छब्बीस में धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता दी गई है। इसी तरीके से आप लोगों को अपने भाषा में दोस्तों लिख देना। आगे आ जाता है दोस्तों आपका एक क्वेश्चन आपका कि आत्म जागरूकता की विभिन्न स्थितियों को बताइए। तो आत्म जागरूकता मतलब खुद से जागरूक होना। देखिए आत्म जागरूकता का तात्पर्य अपने आप को व्यवहार के कारणों की समाज में अंतर्दृष्टि है। यह अपने बाह्य वातावरण तथा आंतरिक क्रियाओं का बोध कराना। इसमें व्यक्ति स्वतः के वातावरण एवं अन्य व्यक्तियों से अलग एक व्यक्ति के रूप में मान लेता है। इसमें अंतर्दर्शन एवं स्वबोध दोनों की क्षमता रहती है। आगे देखिए आपका एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए बच्चों के विकास में साथियों की भूमिका का क्या मूल्यांकन मूल्यांकन करिए। तो दोस्तों साथियों की बहुत बड़ी भूमिका होती है कि संगति बोलते हैं ना कि देखिए संगति का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है। तो वही बोल रहे थे बच्चों के जीवन में साथियों का महत्वपूर्ण स्थान है। बच्चों के विकास को भी यह प्रभावित करता है। सामाजिक विकास एवं सीखने में साथियों की स्पष्ट भूमिका दिखाई पड़ती है। सहानुभूति, परवाह करना, समझौता, सामाजिक दायित्व, सहयोग, सामाजिक नियंत्रण, विवादों को सुलझाने इत्यादि के सीखने में इनका योगदान होता है। बच्चों के विकास क्रम में एक प्रकार से सामाजिक एवं संयोगात्मक आधार साथियों को से ही प्राप्त होता है। साथी सामाजिकरण के साधन हैं। वे दूसरों के व्यवहारों तथा विश्वासों को आकार तो दे ही देते ही हैं, साथ ही अपने व्यवहार एवं विश्वास को दृढ़ भी करते हैं। विद्यालय में सीखना आरंभ करते ही साथियों को प्रभाव पड़ने लगता है। तो इस सब तरीके से दोस्तों आप लोग लिख सकते हैं कि क्या है इसका। आगे देखिए आपका जाता है, देखिए कि बच्चों में अच्छी आदतों के निर्माण में परिवार एवं शिक्षक की क्या भूमिका है। अब बच्चों की अच्छी आदतों के निर्माण में तो दोस्तों परिवार और शिक्षक की बोल सकते हैं एक अहम भूमिका होती है कि परिवार जैसा उसको ढालेगा, जैसा उसको दोस्तों उसके साथ जो भी मतलब क्रियाकलाप करेगा, उसके साथ जैसा रहन सहन उसको जैसा बनाना चाहेगा परिवार और शिक्षक तो वही हो जाता है। देखिए या फिर पूछ रहा है देखिए बालकों के चरित्र निर्माण में परिवार के सदस्यों का क्या योगदान होता है। तो वही बात बोल रहा है दोस्तों कि बच्चा परिवार में रहता है, परिवार में उनके माता पिता, दादा दादी यदि संयुक्त परिवार से हैं एवं भाई बहन रहते हैं तो इन सभी का बच्चे के चरित्र निर्माण में एक अहम ये बोला देखिए अहम योगदान रहता है। परिवार के सदस्यों के बच्चे के चरित्र निर्माण की दृष्टि से वांछनीय बातों पर ध्यान रखें। परिवार के सदस्यों का आचरण, देखिए आचरण यदि अच्छा रहेगा तो बच्चा, बच्चे क्या होते हैं बचपन में अनुकरणीय होते हैं, जो देखेंगे वही करेंगे। अच्छी आदत पड़ी तो अच्छा बन जाएंगे, बुरी आदतों का संगत पड़ जाएंगे। इसलिए कहा जाता है कि समाज का भी बहुत बड़ा असर पड़ता है। तो इन्हीं सब बातों के बारे में देखिए देखिए परिवार के सदस्यों का आचरण कैसा है तो वही होता है। देखिए अगर यदि अच्छा रहेगा तो बच्चा उनका आकलन करेंगे। बच्चा अगर गाली देता है परिवार में कोई भी सदस्य तो सुन करके गाली देने लगेंगे। विद्यालय का सहयोग भी इसमें बहुत ज़्यादा हो जाता है दोस्तों। विद्यालय के सहयोग में जैसे देखिए चारित्रिक विकास की दृष्टि से विद्यालय में होने वाले महत्वपूर्ण कार्यक्रमों में परिवार का पूरा सहयोग होना चाहिए। यह सहयोग विद्यालय द्वारा सिखाए जाने वाले गुणों का अनुमोदन करके तथा कार्यक्रम में स्वयं भाग लेकर किया जा सकता है। विद्यालय यदि परिवार को किसी अन्य प्रकार के सहयोग की आशा करता है तो परिवार उसे यथा शक्ति पूरा भी करना चाहिए। तो इन सब बातों को ध्यान रखना चाहिए।
और दोस्तों शिक्षक की क्या भूमिका होनी चाहिए उस पर भी देखिए हम लोग बात कर सकते हैं। देखिए शिक्षा प्रक्रिया में शिक्षक की एक अहम भूमिका होती है। शिक्षा का कोई भी रूप हो, चाहे परंपरागत कक्षा हो या दूरस्थ शिक्षा तकनीक का प्रयोग हो, अथवा एक विद्यार्थी अथवा समूह द्वारा ई लर्निंग का प्रयोग हो अथवा कुछ और हो, शिक्षक का महत्व कम नहीं होता है। वास्तव में शिक्षक की कोटि पर ही शिक्षा की कोटि निर्भर करती है। तो ये सब बातों को ध्यान रखना। आगे आता है दोस्तों, देखिए बालक के जीवन में परिवार की भूमिका को स्पष्ट करिए। परिवार की क्या भूमिका होती है दोस्तों? तो बोल सकते हैं देखिए परिवार ही तो अगर बोला जाए तो बच्चे की प्रथम पाठशाला होती है, क्योंकि जो कुछ भी सीखना स्टार्ट करता है बच्चा परिवार से ही सीखता है। देखिए तो परिवार बालक की प्रथम पाठशाला होती है। प्रत्येक बालक की प्रारंभिक आवश्यकताओं की पूर्ति परिवार में ही होती है। बालक के व्यवहार पर भी परिवार का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। वह सर्वप्रथम उन्हीं व्यवहारों को सीखता या अनुकरण करता है जो परिवार द्वारा किया जाता है। यह एक सामाजिक संस्था, इससे कुछ विशेष कार्य हैं, जैसे बालक की सामान्य शिक्षा हेतु उचित पर्यावरण का निर्माण, बालक का नैतिक एवं सामाजिक विकास करना, बालकों की अनुकूलता का विकास करना, बालकों की विद्यालयी शिक्षा का व्यवस्था करना, व्यवहारात्मक शिक्षा देना, अनुशासन की शिक्षा देना, कर्तव्यनिष्ठता का आपका क्या करना है, शिक्षा देना। तो ये सभी क्या है, इसके अंतर्गत आ जाते हैं। आगे आपका आ जाता है दोस्तों कि लोकतंत्र मूलभूत सिद्धांत पर आप लोगों को टिप्पणी लिखना। देखिए तो लोकतंत्र के मूलभूत सिद्धांत आपका स्वतंत्रता हो जाता है। इसके अंतर्गत विचार, अभिव्यक्ति, उपासना, धार्मिक मान्यता आदि व्यक्ति की क्या हो जाता है, स्वतंत्रता होती है। इसका समानता क्या होती है, इसके तात्पर्य व्यक्ति को बिना मूल वंश, जाति, धर्म, लिंग और आदि के भेदभाव के अवसर की समानता मिलती है। बंधुत्व, राष्ट्र की अखंडता को ध्यान में रखते हुए व्यक्ति की गरिमा एवं व्यक्ति व्यक्तित्व की महत्ता का ध्यान तथा सबके बीच बंधुत्व या भा, भातृत्व की भावना का समुचित विकास करना। न्याय देखिए, इसके तात्पर्य है कि नागरिकों को बिना किसी भेदभाव के सामाजिक, आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय उपलब्ध कराना है। इसका समाजवाद है, पंथ निरपेक्षता है। समाजवाद क्या है देखिए, लोकतंत्र का एक तत्व समाजवादी समाज की व्यवस्था है जिसमें किसी से किसी आधार पर भेदभाव नहीं होता और सभी को आवश्यकता एवं योग्यता के आधार पर अवसर उपलब्ध कराना अभिष्ट होता है। पंथ निरपेक्षता क्या होता है, नागरिकों को धर्म के मानने व आचरण की स्वतंत्रता के साथ राज्य का कोई विशेष धर्म नहीं होता है। अब आपका आगे आ जाता है दोस्तों, देखिए व्यवहारवाद की अवधारणा को स्पष्ट करिए। व्यवहारवाद का आशय स्पष्ट करिए। व्यवहार का आशय क्या है दोस्तों, व्यक्ति का व्यवहार वह तरीका है जिस प्रकार वह आचरण या बर्ताव करता है या अनुक्रिया करता है। भाई व्यवहार क्या है, व्यक्ति का जैसे जो चरित्र है, आचरण है, वो जैसा व्यवहार करेगा उसी तरीका। जैसे कोई लड़का झगड़ेलू है तो कहेंगे यार तुम्हारा चरित्र बहुत ठीक नहीं है। तो इन्हीं सब बातों के बारे में देखिए, चरित्र के बारे में तो अनुक्रिया करता है, वह व्यक्ति के कार्य करने, प्रभाव पर डालने या बदलने का ढंग है। एक प्रकार से व्यवहार व्यक्ति द्वारा स्वतः और अपने पर्यावरण के संयोजन में की गई क्रियाओं का कार्य करने के ढंगों का विस्तार या प्रसार क्षेत्र है। इसे व्यक्ति के विभिन्न उद्दीपनों, चाहे वे आंतरिक हों या बाह्य, चेतन हो या अचेतन, प्रकट या अप्रकट या ऐच्छिक या अनैच्छिक के प्रति अनुक्रिया को यह क्या करता है आपका व्यक्त करता है। तो व्यवहार के बारे में आप लोग लिख सकते हैं दोस्तों कि व्यवहार क्या होता है। देखिए कि व्यक्ति के द्वारा बोल सकते हैं कि किया गया एक बोल सकते हैं कि प्रदर्शन है, क्योंकि व्यवहार जैसे बोल सकते हैं कि जैसा, जैसे वही ना बोल रहा था कि व्यवहार वह तरीका जिस प्रकार से वह आचरण या बर्ताव करता है। तो इस तरीके से आप लोग लिख लीजिएगा। आगे आपका पूछा जा सकता है दोस्तों, देखिए कि व्यवहार में उद्दीपन अनुक्रिया संबंध पर टिप्पणी लिखिए। तो व्यवहार में उद्दीपन और अनुक्रिया क्या होता है कि व्यवहार व्यवहारवाद की स्थापना का श्रेय जो है वाटसन को दिया जाता है। उन्होंने 1913 में पावलोव के अनुबंधित प्रतिवर्त एवं कार्यवाद के सिद्धांतों को प्रभावित करते हुए अपना विचार व्यक्त किया। वे मनोविज्ञान की विषय वस्तु चेतना को मानने के पक्ष में नहीं थे। उन्होंने मनोविज्ञान को वस्तुनिष्ठ एवं प्रयोगात्मक मानते हुए व्यवहार को इसकी विषय वस्तु माना। वाटसन ने किसी मनोवैज्ञानिक घटना को एक उद्दीपन से प्रारंभ होने को कहा और जब उसके प्रति अनुक्रिया की जाती है तो वह घटना समाप्त हो जाती है। इस तरह का तरह वाटसन के व्यवहारवाद ने उद्दीपन अनुक्रिया के मनोविज्ञान मनोविज्ञान को क्या किया, जन्म। आपका देखिए अवांछित व्यवहार को हतोत्साहित करने के लिए एक शिक्षक के रूप में आप जो रणनीतियाँ बनाएंगे उनका विवरण दीजिए। तो आप अपने भाषा में लिख सकते थे कि घर के विद्यालय में बच्चे कभी-कभी ऐसा व्यवहार प्रदर्शित करते हैं जिसे उचित नहीं कहा जा सकता है। इसमें अपशब्द का प्रयोग, मारना पीटना, चिढ़ाना, धक्का मुक्की करना, दूसरे की चीज़ों को तोड़ देना आदि शामिल करता है। इससे दूसरे बच्चों को शारीरिक, भावात्मक, मानसिक पीड़ा हो सकती है। बच्चों का इस प्रकार व्यवहार अवांछनीय व्यवहार की श्रेणी में आ जाता है। अवांछनीय व्यवहार का मतलब दोस्तों कि जो मतलब कि एक दूसरे को क्या करे, दूसरे व्यक्ति को चोट मतलब कष्ट पहुंचाए, वो आपका अवांछनीय व्यवहार है। जैसे आप किसी को मारेंगे, किसी को पीटेंगे, किसी का कपड़ा फाड़ देंगे, किसी की कॉपी फाड़ देंगे तो उसको कष्ट होगा, उसकी अंतरात्मा क्या होगी, दुखी होगी। तो ये सभी क्या है, अवांछनीय व्यवहार है। तो उसी के बारे में आप लोगों को डिटेल में रख सकते हैं। देखिए कक्षा में छात्र देखा क्या करता है, देखिए उसी के बारे में आप लोगों का डिटेल में लिखा है। आगे आपका आ जाता है देखिए हिंसा क्या है, आपका पूछा है देखिए कि हिंसा क्या है, हिंसा के कारणों का उल्लेख करिए। तो हिंसा क्या है दोस्तों कि हिंसा को आमतौर पर परिवार के घर के सदस्यों, अंतरंग साथी, सहयोगियों, व्यक्तियों या समूहों पर नियंत्रण स्थापित करने के उद्देश्य से व्यवहार की एक पद्धति के रूप में समझा जाता है। हिंसा को परिभाषित करते हुए समाजशास्त्री D N Srivastava D N Srivastava ने क्या लिखा है देखिए कि हिंसा में व्यक्ति शरीर बल या पार्श्विक बल का प्रयोग करता है जिससे कि व्यक्ति को चोट या संपत्ति को नुकसान होता है। इसका कई कारण हो सकता है कि परिवार का अनुपयुक्त वातावरण अथवा खराब आसपास पड़ोस, खराब जो होता है पास पड़ोस हो सकता है, पूर्वाग्रह एवं अज्ञानता, विज्ञापन हो सकता है, समाचार पत्र, रेडियो। बहुत से कुछ लोग क्या होते हैं कि रेडियो में मूवी में देख करके कुछ ऐसा करने का काम कर देते हैं, इसका प्रभुत्व जामना।
वीडियो में जैसे दोस्तों पहले एक गेम आता था ब्लू व्हेल, जिसको लोग देखते थे तो अपनी आत्महत्या कर लेते थे। तो इस तरीके से ये क्या है, हिंसा ही तो अंतर्गत आपका आएगा। अगला आपका आ जाता है दोस्तों, भ्रष्टाचार को दूर करने का उपाय बताइए। तो लोकपाल कानून लागू करना आवश्यक है, संक्षिप्त और कारगर कानून हो। प्रत्येक कर्मचारी अधिकारी इस शपथ के साथ कार्य प्रारंभ करें कि मैं न तो रिश्वत लूंगा और न दूंगा। अब प्रशासनिक मामलों में पारदर्शिता हो और जनता को भागीदार बनाया जाए। न्यायालय में मामला तुरंत निपटाना चाहिए। प्रशासनिक कार्य उपयोगी बनाने के लिए आवश्यक है। लोकपाल स्वयं रूप से कार्य करे। कानून और सरकार पर लोगों की मानसिक बदलने की आवश्यकता है। या फिर भ्रष्टाचार को दूर करने का सबसे बढ़िया एक कानून है दोस्तों, अगर मेरा मानने आएंगे कि यदि कोई भ्रष्टाचार करते हुए पाया गया, जैसे कि बहुत से लोग रिश्वत जैसे लोग देते हैं, तो रिश्वत लेने वाले को भी मतलब जैसे कि देखिए अगर जो दे रहा है उसको भी सज़ा मिलनी चाहिए और जो ले रहा है दोनों को अगर सज़ा मिलनी चाहिए। अगर मिलेगी तब जाकर के भ्रष्टाचार को बहुत हद तक दोस्तों कम किया जा सकता है। तो इन सभी चीज़ों से आप भ्रष्टाचार के बारे में अपने हिसाब से लिख सकते हैं। आगे आपका आ जाता है दोस्तों सांप्रदायिकता उन्मूलन से के उपाय बताइए। तो सांप्रदायिकता क्या कहता है कि अनिवार्य शिक्षा द्वारा लोगों में ज्ञान की ज्योति जलाई जाए। शिक्षा का पाठ्यक्रम इस प्रकार का हो जो पारस्परिक सद्भाव, राष्ट्रीय चरित्र एवं एकीकरण को बढ़ावा देता हो, इसलिए राष्ट्रीय स्तर पर शिक्षा की नीति तैयार की जानी चाहिए। दूसरा देखिए, प्रशासनिक शिथिलता को समाप्त किया जाए एवं सांप्रदायिक तनाव पैदा करने वालों के विरुद्ध कठोर कदम उठाए जाएं। अधिकारियों को प्रशासनिक कार्य एवं दायित्वों को पूर्ण गंभीरता के साथ निभाना चाहिए। स्वच्छ प्रशासन तभी संभव है जबकि प्रशासन में राजनीतिज्ञों का अवांछनीय क्या हो, हस्तक्षेप न हो। आगे देखिए आपका हो सकता है, देखिए एक इसके बारे में आप लोग लिख सकते हैं। देखिए एक सांप्रदायिकता को समाप्त करने के लिए यह अनावश्यक है कि ग्राम स्तर से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक के नेता समाज और देश के हितों को प्रधानता देते हुए प्रगतिशील दृष्टिकोण अपनाएं। नेताओं को जाति, धर्म, भाषा, प्रांतीयता और संकीर्ण स्वार्थों के दृष्टिकोण से सोचने और कार्य करने की प्रवृत्ति पर अंकुश लगाना होगा। तो अपनी भाषा में आप लोग अपने लिख सकते हैं, इसमें कोई बड़ी चीज़ नहीं। अगला आपका क्वेश्चन बन जाता है मेरे दोस्तों कि भेदभाव को दूर करने का उपाय। तो क्या देखिए, भेदभाव उस विचारधारा को कहते हैं जिसके कारण व्यक्ति, वर्ग अथवा समुदाय विशेष के साथ पक्षपातपूर्ण व्यवहार किया जाता है। भेदभाव दूर करने का उपाय है कि जाति के आधार पर कोई भेदभाव न किया जाए, ये पहला। दूसरा, आयु, लिंग, भाषा, राष्ट्रीयता, क्षेत्र, धार्मिक भावना के आधार पर कोई भेदभाव न करना, सभी के साथ समान व्यवहार करना, राष्ट्रीयता की भावना से कार्य करने चाहिए। मतलब हमें अपने देश के लिए सोचना चाहिए और ये जाति जो है इन सब चीज़ों को दूर करने का प्रयास करना चाहिए। अगला आपका प्रश्न बन जाता है दोस्तों कि मीडिया की हिंसा में क्या भूमिका होती है। तो देखिए, मीडिया का सशक्त माध्यम टेलीविज़न या दूरदर्शन है जो सामान्य जीवन को प्रभावित कर रहा है। दूरदर्शन पर दिखाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के कार्यक्रमों का दर्शकों के ऊपर गहरा प्रभाव पड़ता है। आजकल फिल्मों तथा धारावाहिकों में हत्या, बलात्कार, लूटपाट, झगड़े आदि का घटनाओं में खूब बढ़ा चढ़ा कर दिखाया जाता है। इस प्रकार की घटनाओं का मानव के ऊपर घातक और विकृत प्रभाव स्पष्ट रूप से पड़ रहा है। हिंसा के नए नए रास्ते इस माध्यम से के द्वारा जनता क्या कर रही है, सीख रही है। कई टीवी चैनल हिंसा को प्रसारित कर रहे हैं। छोटे बच्चों पर इसका सीधा प्रभाव पड़ता है। आज की नई पीढ़ी इस प्रकार के प्रदर्शन से अधिक ही प्रभावित हो रही है। अब देखिए, हिंसात्मक दृश्यों को हिंसात्मक दृश्यों को देखते रहने से विभिन्न प्रकार के हिंसात्मक व्यवहारों में तेज़ी से वृद्धि हो रही है। बच्चे जिस प्रकार के दृश्यों को देखते हैं उसी प्रकार के हिंसात्मक व्यवहार को अपनाने की चेष्टा करते हैं। जैसे छोटा बच्चा है, अब मूवी में देखेगा कि वो मार दिया, अब वो स्कूल में गया तो वो क्या करेगा मेरे दोस्तों, वो भी अगर कोई उसके साथ ऐसे करेगा तो वो लगता है मतलब कि एक्टर की तरह सोचता है कि मैं भी वो हूँ, उसी तरह फिल्म की तरह मैं भी मार दूँ। तो यही सब है दोस्तों, इस सब हिंसात्मकता को बढ़ावा है। आगे आपका आ जाता है दोस्तों, देखिए कि महात्मा गांधी के शांति की स्थापना हेतु विकास हेतु किस प्रकार के आचरण पर बल दिया जाए, दिया, लिखिए। उन्होंने क्या किया देखिए कि महात्मा गांधी का जीवन मुख्य रूप से गीता पर आधारित है। ये सत्य और अहिंसा के पुजारी थे। उनका कहना था कि मार काट जरूरी नहीं है, सत्य और अहिंसा के पुजारी थे। आराम से आप उनके बारे में जानते होंगे कि एक कोई एक गाल पे मारता था, दूसरा गाल दे देते थे। लेकिन आज के समाज में जानते हैं कि ऐसा संभव नहीं, कोई एक गाल पे मारेगा तो सामने वाला कम से कम पैंतीस ठो तो मारने का ही कोशिश करेगा। तो वही सत्य को इन्होंने साध्य और साधना दोनों के रूप में माना है। साध्य रूप में सत्य वह है जो अस्तित्व में है तथा जिसका अस्तित्व कभी समाप्त नहीं हो सकता। साधन के रूप में सत्य का अभिप्राय सत्य विचार, सत्य आचरण एवं सत्य भाषण से है। शांति की देखिए स्थापना हेतु गांधी जी ने मुख्य रूप से निम्न विचारों को विश्व पटल पर रखा। पहला सत्य। सत्य क्या है? गांधी जी के अनुसार सत्य का तात्पर्य केवल सत्य भाषण करना ही नहीं, अपितु विचार, वाणी और कर्म से सत्य का पालन करने से है। अहिंसा क्या है? देखिए महात्मा गांधी ने अपने जीवन में अहिंसा पर विशेष बल दिया तथा इनका कर्तव्य है कि अहिंसा ही अधर्म है, वही जिंदगी का एक रास्ता है। अब देखिए उन्होंने संयमित आचरण बताया, क्षमाशीलता बताया, प्रेम बताया कि हमें क्षमा की भावना होनी चाहिए, एक दूसरे के अंदर प्रेम की भावना होनी चाहिए, संतोष होना चाहिए। सबसे बड़ी बात है कि हमें हर एक चीज़ों पे संतोष करना चाहिए, सत्याग्रह करना चाहिए। तो ये सभी चीज़ें आप लोगों के हैं। उन्होंने सत्य के लिए बहुत से आपके सत्याग्रह किए, जानते ही हैं आपका अहिंसा के लिए। आगे आपका है क्वेश्चन देखिए कि महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षा के उद्देश्य बताइए। तो बच्चों की जीविकोपार्जन के योग्य बनाता है, पहला बात। उनके चरित्र का निर्माण करता है शिक्षा के द्वारा ही।
चरित्र का निर्माण किया जा सकता है, संस्कृति अपनाने का प्रशिक्षण होता है, बच्चे के शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक शक्तियों का विकास होता है शिक्षा के द्वारा, आत्मा को उच्चतम जीवन की ओर ले जाना, वास्तविकता अनुभव, ईश्वर और आत्मानुभूति का ज्ञान। आगे आ जाता है दोस्तों आपका कि भारतीय दर्शन की प्रमुख विशेषताएं बताइए। तो भारतीय दर्शन की प्रमुख विशेषताएं क्या है, देखिए कि प्रमुख विशेषताएं बोल सकते हैं, देखिए बोल सकते हैं, देखिए सभी भारतीय दर्शन का उद्गम किसी आत्मिक अशांति से हुआ है। भारतीय विचारक इस संसार में विद्यमान दुखों व पाप से व्यग्र होकर इनके कारणों व निवारण हेतु प्रयत्नशील रहते हैं और यह मानते हुए मनुष्य का सबसे बड़ा दुख मृत्यु की कल्पना, मृत्यु की क्या है आपका कल्पना है। मनुष्य इस मृत्यु से छुटकारा पाकर अमरत्व की प्राप्ति करना चाहता है और इस अमरत्व की प्राप्ति के लिए किया गया प्रयास ही दार्शनिक चिंतन को जन्म देता है। कि आप जानते हैं कि हर एक इंसान का यदि जन्म हुआ तो मृत्यु भी होगी। अब इससे बहुत से लोग छुटकारा पाना चाहते हैं, तो इसको छुटकारा पाने के लिए जो प्रयास करते हैं वही प्रयास क्या होता है दोस्तों, दार्शनिक चिंतन को क्या करता है, जन्म देता है। अब आपके आप, आपका आ जाता है देखिए अष्टांग योग का आशय क्या है। देखिए योग की क्रिया जैसे यम है, नियम है। यम क्या होता है, सामाजिक व्यवहार को यम कहते हैं। अब देखिए इसका नियम क्या है, देखिए मनुष्य का अपने प्रति व्यवहार नियम कहलाता है। व्यक्ति का भाई जो अपना जो व्यवहार होता है वो नियम कहलाता है। इसके बाद आपका आ जाता है देखिए आसन, शरीर के विभिन्न अंगों की यौगिक क्रियाओं को आसन कहते हैं। प्राणायाम देखिए श्वास के व्यायाम को प्राणायाम कहते हैं। महर्षि पतंजलि के अनुसार देखिए प्राणायाम के द्वारा मनुष्य अपनी आत्मा के प्रकाश को ग्रहण कर सकता है। प्राणायाम द्वारा जीवन शक्ति को बढ़ाया जाता है। इसकी प्रक्रिया श्वास पर आधारित है। प्रत्याहार क्या होता है, देखिए सांसारिक धर्म को निभाते हुए सांसारिक वस्तु से मोह न रखना प्रत्याहार कहलाता है। धारणा क्या है, किसी चीज़ पर एकाग्रचित होते हुए ध्यान को इस तरह न भटकने देना धारणा को क्या करता है आपका परिभाषित करता है। आगे आपका बन जाता है दोस्तों इसी तरीके से देखिए धारणा के बाद देखिए ध्यान है, समाधि है, ये सब चीज़ें हैं। अष्टांग योग की क्या उपयोगिता देखिए अष्टांग के द्वारा व्यक्ति में इंद्रियों को संयमित रखने, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, अपग्रह, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य जैसे नैतिक नियमों का पालन करने का एकाग्रचित होने, ईश्वर के साथ एकात्म का अनुभव करने आदि की क्षमता का क्या होता है, विकास होता है। आगे आ जाता है दोस्तों आपका देखिए प्राणायाम क्या होता है। देखिए प्राणायाम करने की विधि देखिए प्राणायाम करते समय पद्मासन या सिद्धासन स्थिति में बैठना चाहिए। फिर मन को एकाग्रचित करके आंखें बंद करके नाक दोनों छिद्र को बंद करके बाएं छिद्र से अंदर श्वास खींचनी चाहिए। जब फेफड़े प्राणवायु से भर जाएं तब नाक के बाएं छिद्र को बंद करके दाएं छिद्र से निकालनी चाहिए। यह प्रक्रिया 20 से 25 बार दोहरानी चाहिए। प्राणायाम के तीन पद है, पूरक, कुंभक और रेचक हैं। अब देखिए आपका पद्मासन, देखिए पूरक क्या है, पद्मासन की स्थिति में नाक द्वारा वायु को धीरे धीरे अंदर खींचने की क्रिया को पूरक कहते हैं। कुंभक क्या होता है, वायु को फेफड़े में देर तक रोकने की प्रक्रिया को कुंभक कहते हैं। रोचक क्या है, वायु को नाक द्वारा धीरे धीरे बाहर निकालने की प्रक्रिया को रेचक कहते हैं। मतलब पूरक क्या होता है, देखिए वायु को धीरे धीरे अंदर लेना, कुंभक मतलब वायु को रोकना और रेचक मतलब वायु को बाहर निकालना। आगे आ जाता है दोस्तों आपका देखिए कि मानवाधिकारों के सार्वभौमिक घोषणा कब और किस उद्देश्य से की गई। तो संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा देखिए 10 दिसंबर 1948 को मानवाधिकारों को सार्वभौमिक स्वीकृति प्रदान करते हुए विश्व मानवाधिकार घोषणा पत्र जारी किया गया था। इसके मूल में सभी मानवों को समान मानते हुए उनके अधिकारों का सम्मान करना था। इस घोषणा पत्र का आदेश था देखिए कि अध्यापन और शिक्षा द्वारा यह प्रयत्न करना कि मानवों के अधिकारों एवं आज़ादियों के प्रति सम्मान की भावना जागृत हो और उत्तरोत्तर ऐसे राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय उपाय करना जिससे सदस्य देशों की जनता तथा उसके द्वारा अधिकृत प्रदेशों की जनता इन अधिकारों की सार्वभौमिक और प्रभावोत्पादक स्वीकृति से और उसका पालन कराया जाए। आगे आ जाता है दोस्तों आपका देखिए सतत विकास किसे कहते हैं, इसकी आवश्यकता को स्पष्ट करिए। सतत विकास मतलब लगातार होने वाला जो विकास होता है उसे सतत विकास कहते हैं। देखिए पृथ्वी एक इकाई है किंतु उस पर रहने वाले मानव एक समान नहीं है। रंग रूप में भिन्नता के साथ ही उसके जीवन की मूलभूत आवश्यकताओं को पूरा करने के ढंग उसके सुविधा के बहुत अंतर दिखाई पड़ता है। जीवन की मूलभूत समस्याएँ रोटी, कपड़ा और मकान के साथ साथ शुद्ध वायु और जल को भी सम, से भी संबंधित है। इस मानवीय समस्याओं का हल पृथ्वी से संबंधित है। रोटी की समस्या हल कृषि करने में कृषि उपजों के साथ साथ पेड़ पौधे एवं जीव जंतु भी सहायक होते हैं। तन ढकने के लिए वन, कपास के लिए पैदावार आदि आवश्यक है। रहने के लिए गृह के लिए निर्माण देखिए रहने के लिए गृह के नि, के निर्माण की सामग्री पृथ्वी के धरातल, वन आदि से प्राप्त होती है। शुद्ध वायु पृथ्वी की वनस्पति से प्रभावित होती है। जल धरातल पर बहने वाली नदियों, प्रपातों, भूगर्भ जल, वर्षा आदि के रूप में भिन्नता है। तो देखिए सतत विकास आज के मानव जीवन की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। अतः आवश्यक है कि सभी इसे परिचित हों और जीवन के विकास की अंधधुंध दौड़ में अपनी में सभी मानवों के लिए खुद और अपने लिए समस्याएँ उत्पन्न न करें। आगे देखिए आपका कि सतत विकास की आवश्यकता क्यों। देखिए सतत विकास की अवधारणा उसके आयाम एवं उद्देश्य के अध्ययन से यह स्पष्ट होता है कि आधुनिक जीवन में इसका बड़ा महत्व है। यह वास्तविकता है दोस्तों। रोटी, कपड़ा और मकान ये तो आपका चाहिए ही। देखिए शुद्ध एवं स्वच्छ वातावरण आपका होना चाहिए, लोगों की मूलभूत आवश्यकताओं की जो पूर्ति हो, ये सभी आपका हो जाएगा। देखिए आर्थिक स्थिरता एवं विकास हो, इसमें अगर थोड़ा थोड़ा देखिए लोगों की मूलभूत आवश्यकताएं क्या देखिए जीवित रहने के लिए आयु में वृद्धि होने व अन्य कारणों के का से आज विश्व के कई राष्ट्रों में जनसंख्या की विकट समस्या बढ़ी है। बढ़ी जनसंख्या के लिए रोटी, कपड़ा, मकान जैसी मूलभूत आवश्यकताओं के साथ ही शुद्ध जल एवं वायु की भी समस्या रहती है, आती है। और शुद्ध एवं स्वच्छ पर्यावरण देखिए इसका क्या है, देखिए पर्यावरण संबंधी पक्ष सतत विकास का एक प्रमुख आधार है। इसका देखिए ध्यान रखना, इसको हरा भरा बनाए रखना सतत विकास का प्रमुख कारण है। आर्थिक स्थिरता एवं विकास, देखिए किसी राष्ट्र के लिए आर्थिक स्थिरता एवं विकास का बड़ा महत्व है।
सतत विकास स्थान विशेष की आवश्यकताओं एवं संसाधनों के आधार पर तार्किक क्रियाओं पर क्या करता है आपका बल देता। अब आगे आ जाता है दोस्तों, देखिए कि संपोषणीय विकास के लिए मूलभूत तत्व क्या है। देखिए तो मानव की आधारभूत आवश्यकताओं की पूर्ति होना, व्यक्ति के वर्तमान व भविष्य की आवश्यकताओं में सामंजस्य, आर्थिक दक्षता तथा विकास। जैसे देखिए आर्थिक विकास के साथ साथ प्रकृति, प्राकृतिक पूंजी का संरक्षण, पर्यावरण प्रदूषण कम करना, पर्यावरण पर व विकास के मध्य अंतर निर्भरता, पर्यावरण तथा पारिस्थितिकी तंत्र का परीक्षण, अंतर व अंत पीढ़ी समानता, विकास के जनसाधारण की सहभागिता, जनसंख्या की स्थिति, जनसंख्या नियंत्रण, मूल्य तथा आचार्यों में सकारात्मक क्या करना। आगे आपका आ जाता है दोस्तों, देखिए प्राकृतिक संसाधनों के आक्रमण को रोकने के उपाय। तो प्राकृतिक संसाधनों के आक्रमण को रोकने का उपाय क्या है दोस्तों? कि संसाधनों अवक्रमण भी एक अर्थव्यवस्था के लिए गंभीर समस्याएं पैदा कर देता है। अर्थ अर्थ यह अर्थव्यवस्था की उत्पादन क्षमता को कम करता है और इस प्रकार के विकास को कम कर देता है। ये अवक्रमण का दो प्रकार से हो सकता है। वनों का आक्रमण, वनों की कटाई को रोक दिया जाए, भूमि का जो अवक्रमण है उसको रोक सकते हैं। देखिए राष्ट्रीय एकता के बाधक तत्व कौन कौन से देखिए तो राष्ट्रीय एकता का जो बाधक तत्व होता है, देखिए एक जातिवाद है, दूसरा सांप्रदायिकता है, तो ये सभी चीज़ें हैं। तो धार्मिक विभाजन में देखिए वही चीज़ आपको यहाँ पर समझाने का प्रयास किया गया है। देखिए कि भारत में प्रचलित अत्यधिक आर्थिक विषमता एक राष्ट्रीय एकता की स्थापना में बाधक रही है। जातिवाद इस क्षेत्र में प्रमुख बाधक है। जातियों ने धार्मिक विभाजन और अधिक बांटने का कार्य किया। देखिए सांप्रदायिकता ने हमारे देश में दंगों एवं कट्टरवाद को बढ़ावा दिया है और राष्ट्रीय एकता की क्षति हुई है। क्षेत्रीयवाद अथवा प्रांतीयवाद के भाव ने लोगों में अपने राष्ट्र की अपेक्षा अपने क्षेत्र के प्रति लगाव इस रूप में उत्पन्न किया है कि वे लोग वे अन्य क्षेत्रों तथा अपने राष्ट्र के प्रति समर्पण भाव से क्या हो जाए, दूर रहें। ये सभी चीज़ें हैं। आगे आपका आ जाता है देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय विवादों के शांतिपूर्ण समाधान हेतु तो संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद के कार्य लिखिए, कार्य लिखना है पूछा आपसे। देखिए तो सुरक्षा परिषद संयुक्त राष्ट्र की निरंतर कार्यरत संस्था है। देखिए जिसका प्राथमिक उत्तरदायित्व अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को बनाए रखना है। सुरक्षा परिषद अंतर्राष्ट्रीय विवादों के शांतिपूर्ण समाधान का प्रयास करती रही है। यह शांति के भंग होने की स्थिति में आक्रामक देश की पहचान करके सामूहिक सुरक्षा के अंतर्गत उसके विरुद्ध प्रतिबंध लगाने का सामूहिक कार्रवाई करने का निर्णय लेती है। सुरक्षा परिषद किसी भी युद्ध को बंद करने वाने के लिए आवश्यक निर्णय ले सकती है। यह साथ ही वह निशस्त्रीकरण तथा अस्त्र नियंत्रण व्यवस्था के लिए उत्तरदायी है। सुरक्षा परिषद के सिफारिश पर ही संयुक्त राष्ट्र संघ में दे, किसी देश को प्रवेश मिलता है तथा इसी की सिफारिश पर ही महासभा महासचिव की नियुक्ति करती है। महासभा तथा सुरक्षा परिषद अलग अलग मतदान प्रक्रिया के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालयों के न्यायाधीशों का भी क्या करता है, चुनाव करती है। तो ये सभी हैं आप।
आगे आपका आ जाता है दोस्तों, देखिए देखिए शांति के लिए शिक्षा के संदर्भ में निम्नलिखित में से किन्हीं दो पर आपको टिप्पणी लिखना था, तो या तैयार किए जा सकने वाले मॉडल प्रोजेक्ट का। देखिए शांति शिक्षा के संदर्भ में तैयार किए जाने वाले देखिए मॉडल हैं तनाव प्रबंधन, आंतरिक शास्त्रीय अष्टांग योग से संबंधित, शांति मूल्य मानवाधिकार से संबंधित, पर्यावरण सतत विकास से संबंधित, शांति शिक्षा के संदर्भ में लिए जाने वाले प्रोजेक्ट, तनाव प्रबंधन के योग की भूमिका, मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा का विवरण, मीडिया और हिंसा का संबंध। आज विश्व में जानते हैं चारों तरफ तनाव और हिंसा का भय वातावरण दिखाई पड़ता है, इसलिए शांति आज की सर्वाधिक आवश्यकता है। शांति मानव मन को मुक्ति देती है और समाज के प्रगति तथा विकास के बारे में सोचने के लिए अवसर देती है। अतः व्यक्तियों में शांति के प्रति झुकाव पैदा करना अति क्या है आप लोगों का आवश्यक है, बहुत ही ज़्यादा आप लोगों का आवश्यक है। यह कार्य शिक्षा द्वारा ही किया जा सकता है, जिसके लिए शिक्षक को महत्वपूर्ण भूमिका निभानी पड़ती है। आगे आपका आ जाता है दोस्तों, देखिए बच्चों के स्वस्थ साक्षी संबंध को बढ़ाने के लिए परिवार की क्या भूमिका। देखिए अभिभावक का दायित्व है कि अपने बच्चों के साथियों के विषय में जानकारी रखें, सही बात है। कभी कभी बच्चे और उनके साथियों से बातचीत एवं व्यवहार का निरीक्षण करें। यदि ऐसा प्रतीत हो कि बच्चों को कोई साथी गलत है तो बच्चों को विश्वास में लेते हुए उचित परामर्श उनको दें। बच्चे से उसके साथियों के विषय में समय समय पर बातचीत करते रहें। उचित संगत के विषय में बच्चे को प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से क्या करते रहें, चर्चा करते रहें। आगे आपका देखिए पर्यावरण के प्रति भारत सरकार की नीति एजेंडा सिद्धांत बताइए। तो क्या है देखिए पर्यावरण के प्रति भारत सरकार की नीति एजेंडा 21 जो है सिद्धांतों पर ही सरकार ने निम्नलिखित विषयों पर नीतिगत वाक्य बताइए। वानिकी, प्रदूषण कम करना, राष्ट्रीय संरक्षण स्थिति, पर्यावरण और विकास करना, यही सब। जैसे पर्यावरण में देखिए आप जानते ही हैं कि ध्वनि प्रदूषण हो रहा है और वायु प्रदूषण हो रहा रहा है, तो बहुत से प्रदूषण हो रहे हैं। ध्वनि प्रदूषण होने के कारण बहुत से लोग बहरे हो जा रहे हैं और वायु प्रदूषण होने से दूषित हो रही है, तो दूषित भाई हवा को इंसान ले रहा है, तो जिससे बहुत से सारी बीमारियों का उसको सामना करना पड़ रहा है। आँखों की जो है रोशनी वगैरह उसकी कम हो जा रही है। तो इसे भी आप लोग अपने बना करके लिख सकते हैं। इसके बाद आता है दोस्तों देखिए वैश्वीकरण के बाधक तत्व कौन कौन से। देखिए भौतिक व्यवधान, राजनीतिक व्यवधान, आर्थिक व्यवधान, धार्मिक और सांस्कृतिक व्यवधान, भाषाई व्यवधान और मनोवैज्ञानिक व्यवधान आपका आ जाता है। देखिए आगे वाला आपका प्रश्न बनता है देखिए कि राष्ट्रीय एकता के बाधक तत्वों का वर्णन करिए। किसके? राष्ट्रीय एकता के। तो कौन कौन सा बाधक तत्व है? पहला है देखिए देश में जातिवाद, संप्रदायवाद, क्षेत्रवाद, भाषावाद आदि का प्रभाव समाप्त न होगा। देश की भौगोलिक विविधता और असमान आर्थिक विकास, एक समान गुणवत्ता वाली शिक्षा की सुविधा न मिलना, जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में भ्रष्टाचार, देश को कमजोर रखने की इच्छा वाले विरोधियों के कार्यकलाप, तो ये सभी हैं। देखिए नैतिक शिक्षा का कोई एक परिभाषा बताइए। तो देखिए नैतिक शिक्षा का कोई एक परिभाषा देखिए किसके अनुसार, देखिए आत्मानंद मिश्र के अनुसार उन्होंने क्या कहा नैतिक शिक्षा के, कि ठीक आचरण के नियमों की शिक्षा जो औपचारिक तथा अनौपचारिक ढंग से की जाए, व्यवहार में ईमानदारी और सच्चाई, औचित्य का विचार, दूसरों का ध्यान रखना, बड़ों के प्रति आदर, पशुओं पर दया, दीन दुखियों के प्रति सहानुभूति आदि चरित्र के आधारभूत गुण नैतिकता में ही क्या करते हैं आपके आते हैं। आगे पूछा देखिए निम्नांकित में से किन्हीं दो पर टिप्पणी लिख रही है। मनोवैज्ञानिक हिंसक अनुबंधन, पर्यावरणीय संतुलन। तो मनोवैज्ञानिक हिंसक क्या होता है, देखिए हिंसा दबाव बनाकर कोई कार्य करवाना करवाना, डराना, धमकी देना, झूठा आदेश लगाना, इसके बाद आरोप लगाना, व्यक्तिगत संपत्ति को क्षति पहुंचाना, आक्रामकतापूर्ण व्यवहार करना, व्यक्ति का सामाजिक बहिष्कार करना, योग्य व्यक्ति को निर्मा निर्णय के अधिकार से वंचित करना, अत्यधिक अधिकार जमाना आदि, ये सभी क्या है दोस्तों, नैतिक शिक्षा का प्रमुख क्या है आपका कारण है। आगे देखिए बोल सकते हैं, देखिए नैतिक शिक्षा में देखिए सूर्य एवं वायु से संबंधित ऊर्जा का जीवन व्यापार में अधिकाधिक प्रयोग करना, उन तकनीकों का कम से कम प्रयोग करना जिनमें खनिज एवं पेट्रोलियम पदार्थों का प्रयोग अनिवार्य है। तो यही सब है दोस्तों आप लोगों का। देखिए इस तरीके से देखिए किन्हीं दो पर टिप्पणी लिखना था, मनोविज्ञान पर, हिंसा अनुबंध, पर्यावरण पर, तो आप लोग अपने अनुसार से बहुत ही बढ़िया कर सकते हैं। और मेरे दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो चीज़ आपका नहीं समझ में आएगा उसको अपनी भाषा में व्यवहार में लिख दीजिएगा। ध्यान रखिएगा कि ये आपका चैप्टर ही है, देखिए शांति शिक्षा एवं सतत विकास, इसमें आपका ज़्यादातर आपका शांति की बात ही होगी कि हमें किस प्रकार से शांति मतलब को स्थापित करना पड़ेगा, या जो आपका दंगा है, फसाद होता है, इसको दूर करने का तरीका ढूंढना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप लोग कर सकते हैं मेरे दोस्तों। अब चलिए फटाफट हम लोग अति लघुत्तरी कर लेंगे, इसके बाद बहुविकल्पी करते हैं।
आप तो अति लघु में दोस्तों देखिए क्या है, देखिए कि विद्यालय पाठ्यक्रम में शांति शिक्षा की आवश्यकता का मतलब विद्यालयी पाठ्यक्रम में शांति शिक्षा क्यों आवश्यक है, ये बोल बोल रहा है। क्यों देखिए शांति शिक्षा इसलिए आवश्यक है कि बालक के शांति संबंधी अंतर्निहित गुणों एवं शक्तियों को उसके कार्य व्यवहार या आचरण में लाना, जिससे वह दूसरों के साथ शांतिपूर्ण ढंग से और शांति मूल्यों का क्या करे, पोषण करने में क्या करे, समर्थ हो। आगे पूछा है आपके मतानुसार शांति के प्रमुख घटक कौन से कौन से? अहिंसा, सत्याचरण, सहनशीलता, समानता, अनुकंपा, दयालु मित्रता, उदारता, खुलापन, आपसी समझ में बातचीत, सभी प्रेम एवं प्रेम पूर्वक पत्रागों का स्वतंत्र वैश्विक भाईचारे का दृष्टिकोण इत्यादि। अहिंसा मूलक समाज की विशेषता लिखिए।
आगे आपका देखिए तो इसमें क्या करेंगे, देखिए अहिंसा मूलक समाज की विशेषता उसके सदस्यों के व्यक्तिगत एवं सामाजिक जीवन से सम, से स्पष्ट होती है। ऐसे समाज में अहिंसा, सत्याग्रह, संयमित आचरण, क्षमाशीलता, प्रेम और समानुभूति, संतोष, विवादों का शांतिपूर्ण समाधान, हिंसा में उपद्रव का अभाव आदि का क्या होता है, महत्व होता है। आगे कह रहा है देखिए उन कारणों को बताइए जो किशोरावस्था में हिंसा के रूप में प्रकट होते हैं। देखिए आपका क्या हो सकता है, फलस्वरूप देखिए किशोरावस्था में शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक आदि का विकास अधिकतम होते हैं। फलस्वरूप किशोरों में प्रतिष्ठा, स्वतंत्रता, काम संबंधी जीवन दर्शन आदि की आवश्यकताएं प्रबल हो जाती है। असंतोषजनक पारिवारिक संबंध, विद्यालय के कार्यों में पिछड़ापन, साथ ही संबंधों का अनुचित होना, संचार माध्यमों का अनुचित प्रभाव आदि किशोरों के आवश्यकताओं को पूरा करने में बाधक होते हैं। इससे किशोरों में हिंसात्मक व्यवहार दिखाई देता है। आगे आपका देखिए है कि साइबर बुलिंग क्या है। साइबर बुलिंग का क्या अर्थ है? देखिए साइबर बुलिंग का अर्थ है किसी बच्चे या वयस्क को किसी अन्य बच्चे या वयस्क द्वारा इंटरनेट या मोबाइल का प्रयोग कर प्रताड़ित करना, मानसिक रूप से परेशान किया जाना। इसका मस्तिष्क पर गहरा प्रभाव पड़ता है और यह इन्हें नकारात्मक बना देता है। आगे है अष्टांग योग किसे कहते हैं? तो अष्टांग योग क्या है दोस्तों? दोस्तों जो है आपका आठ हैं, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ज्ञान, समाधि। तो इसमें से देखिए बाह्य रंग जो होता है आपका, देखिए ये पांच है, इसके बाद अंतरंग आपके ये पांच हैं। ठीक है मेरे दोस्तों, इसमें प्रथम पांच क्या है देखिए आपका यहाँ बोला बहिरंग है, और जो तीन है धारणा, ध्यान और समाधि, ये क्या है, योग के अंतरंग है। तो ये आप लोगों से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। आगे आपका देखिए पूछा गया जा सकता है, देखिए व्यक्तित्व के पांच गुण कौन कौन से, देखिए खुलापन, चैतन्य, बहिर्मुखता, सामाजिकता, स्नायुता, ये, ये इसके आपके हैं पांच हैं। हिंसा के कौन कौन से प्रकार हैं नामांकित करिए। तो हिंसा का देखिए मौखिक हो सकता है, मनोवैज्ञानिक, शारीरिक, ढांचागत, लोकप्रिय संस्कृति में अश्लीलता, ये सभी क्या है, हिंसा का प्रकार हो सकता है। शांति शिक्षा के मूल्य का क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों सामान्य रूप से कह सकते हैं कि मूल्य का तात्पर्य उन लक्ष्यों, विश्वासों, विचारों एवं सूक्ष्म तत्वों से है जो जीवन को सार्थक बनाने में सहयोग देते हैं। शांति शिक्षा में मूल्यों का विशेष महत्व है। अब आगे है देखिए योग सूत्र के आठ अंग कौन कौन से हैं? देखिए यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ज्ञान, समाधि, ये जो तीन हैं आपके अंतरंग हैं और बाकी सब आपके बहिरंग है, शुरुआत के पांच। आगे आपका जाता है देखिए भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का गठन कब हुआ था? तो बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार का आयोजन हुआ था। मीडिया के अंतर्गत कौन से संचार माध्यमों को सम्मिलित किया जाता है? देखिए तो कौन कौन सा आपका देखिए इसके अंतर्गत देखिए मनोरंजन, शिक्षा, विभिन्न आंकड़ों अथवा विज्ञापनों का प्रसारण किया जाता है। समाचार पत्र, पत्रिकाएं, television, radio, telephone, fax, internet आदि संचार माध्यमों को मुख्य रूप से सम्मिलित किया जाता है। शांति शिक्षा से आप क्या समझते हैं, पूछ रहा है देखिए तो शांति शिक्षा का क्या है? देखिए शांति शिक्षा से ऐसे उस शिक्षा से है जो व्यक्ति की शांति से सहज प्रवृत्ति को विकसित कर बाहर की ओर प्रकट करे। इसका तात्पर्य है कि शांति से संबंधित व्यक्ति के अंतर्निहित गुणों एवं शक्तियों को उसके कार्य, व्यवहार या आचरण में लाना। व्यक्तित्व को परिभाषित करते हुए इसका अर्थ लिखिए। तो व्यक्तित्व क्या होता है दोस्तों?
बोल सकते हैं कि व्यक्तित्व व्यक्ति के अंदर उन मनोशारीरिक गुणों का वह गतिशील संगठन है जो पर्यावरण के प्रति उसके अनूठे समायोजन का स्वरूप निर्धारित करता है। आगे आपका आ जाता है दोस्तों, देखिए कि अवांछित व्यवहार में सुधार है तो शिक्षक द्वारा अपनाई जाने वाली सकारात्मक रणनीतियाँ। देखिए शिक्षक रणनीतियाँ, देखिए कक्षा का प्रबंधन है, कक्षा नियमों की स्पष्टता और उसका पालन, नियमों का संशोधन, कक्षा समुदाय का सदस्य, कक्षा परिस्थिति पर कुछ नियंत्रण, मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं की पूर्ति, शिक्षण एवं शिक्षणेतर कार्यक्रम, अभिभावक का सहयोग, पुरस्कार। अब देखिए व्यक्तित्व के पांच गुण कौन कौन से हैं, तो व्यक्तित्व का जो पांच गुण है देखिए खुलापन है, चैतन्यता है, बहिर्मुखता है, सहमतिजन्यता है और स्नायु विकृति, इसके पांच गुण हैं। आगे देखिए राष्ट्रीय एकता क्या है, देखिए राष्ट्रीय एकता मार्ग में आने वाली प्रमुख बाधाएं कौन कौन सी हैं। देखिए तो राष्ट्रीय एकता में देश में जातिवाद है पहला बात, संप्रदायवाद है, क्षेत्रवाद है, भाषावाद है आदि का प्रभाव होना। और आगे देखिए दूसरा देखिए देश की जो है आपकी भौगोलिक है, भौगोलिक विविधता, असमानता, सामाजिक आर्थिक विकास, सभी का एक समान गुणता वाली शिक्षा की सुविधा का न मिलना, प्रौढ़ावस्था की समस्या, जीवन का प्रत्येक क्षेत्र में भ्रष्टाचार, यह विकास को प्रभावित करता है। व्यक्तियों की व्यक्तिगत राजनीतिक एवं आर्थिक महत्वाकांक्षा। छठवां है देखिए कतिपय विशिष्ट समूहों जैसे नक्सलवादी एवं आतंकवादी आपका जाता है देखिए की गतिविधियां, देश को कमजोर रखने की इच्छा रखने वाले विरोधियों के कार्यकलाप। अगला आपका देखिए अष्टांग योग क्या होता है दोस्तों। अष्टांग योग मैंने आपको बताया देखिए कि आठ हैं, जिसमें से यम, नियम, आसन, प्राणायाम और प्रत्याहार आपका बहिरंग है, धारणा धारणा ध्यान समाधि आपके अंतरंग हैं। तो यही सब है। देखिए इसका तात्पर्य होता है देखिए कि साधन कहते हैं, जब देखिए इसको कहते थे जो इस प्रकार है देखिए अष्टांग योग कहते हैं। इनमें से देखिए प्रथम पांच जो हैं आपके क्या हैं, बहिरंग हैं, और जबकि वो क्या है देखिए ये अंतरंग हैं। इसके इस योगांगों के अनुष्ठान से देखिए काम, क्रोध, भय, लोभ, अविद्या आदि भावों का नाश हो जाता है तथा व्यक्ति के अंतर्मन को क्या होता है, शांति प्राप्त होती है। आगे आपका पूछा जा सकता है, पूछा है देखिए प्रभावी शांति निर्माता बनाने हो तो विद्यार्थियों में कौन कौन से व्यक्तिगत कौशल विकसित किया जाना चाहिए। तो देखिए कौन कौन सा कौशल, देखिए संचार का कौशल, समस्या समाधान कौशल, मध्यस्थता करने का कौशल, तदनुभूति, समूह कार्य का सहयोग, वकालत, आंतरिक नियंत्रण के क्षेत्र में बढ़ाने का कौशल, तनाव प्रबंधन का कौशल, ये सभी आपका होना चाहिए। आगे आपका जाता है दोस्तों देखिए एक मिनट, आगे देखिए आपका देखिए कि चरित्र का निर्माण करने वाले किन्हीं दो कारणों का उल्लेख। पहला देखिए परिवार के सदस्यों का आचरण, टेलीविजन, रेडियो आदि क्रमकों का चर्चा, पुरस्कार एवं दंड, विद्यालय का सहयोग, ये सभी आपका आ जाएगा मेरे दोस्तों। आगे आपका देखिए एसजीडी का पूरा नाम पूछा है, देखिए किसका मेरे दोस्तों, एसजीडी, का पूरा नाम क्या है? देखिए तो क्या है? सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। क्या है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल? जनसंचार के माध्यम का अर्थ बताइए। तो जनसंचार के अंतर्गत सभी सूचना जैसे कि रेडियो, दूरदर्शन, समाचार पत्र और नियतकालीन पत्रिका पत्रिकाएं आती हैं। स्थित प्रज्ञ क्या होता है? देखिए स्थित प्रज्ञ बोल सकते हैं देखिए कि मनुष्य जो बोलते हैं ना कि दुख भोगते हुए जिसके मन में उद्वेग नहीं होता और न ही उससे सुख की लालसा होती है तथा जिसके हृदय में क्रोध, मोह, भय आदि विकारों में कोई स्थान नहीं होता है, उसे ऐसे मनुष्य को स्थिति प्रज्ञ कहा जाता है। बहिरंग योग कौन कौन सा देखिए तो यम, नियम, आसन, प्राणायाम और प्रत्याहार योग के बहिरंग है। आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। अंतरंग क्या है? तो धारणा, ध्यान और समाधि, धारणा, ध्यान और समाधि, धारणा, ध्यान और समाधि, ये आपके अंतरंग हैं। आगे आपका देखिए आपका, आपका जाता है देखिए एक मिनट कि अनुच्छेद 325 संबंधित है, ये पूछ रहा है। देखिए अनुच्छेद 325 के अंतर्गत देखिए प्रत्येक व्यक्ति को अपने देश के शासन में भाग लेने का अधिकार है। इसी के अंतर्गत लोकसभा तथा विधानसभा चुनाव में प्रत्येक नागरिक क्या कर लेता है, आपका भाग ले सकता है, कोई भी लड़ सकता है। आगे आपका आ जाता है दोस्तों देखिए विकेंद्रीयकरण विधि क्या है, क्या है मेरे दोस्तों आपका, एक मिनट और छोटा कर लेते हैं। देखिए हाँ, केंद्रीयकरण विधि क्या है, तो केंद्रीकरण विधि क्या है दोस्तों आपका, केंद्रीकरण विधि में मन की एकाग्र व केंद्रित करना पड़ता है जिसमें मन की चंचलता दूर हो जाए। विवेकानंद कहते हैं कि मुझे फिर से शिक्षा ग्रहण करनी पड़े तो मैं तथ्यों का अध्ययन न करूं। तो ये सभी हैं दोस्तों। तो इस तरीके से आपके सभी अति लघु उत्तरीय प्रश्नों का हम लोगों ने कर लिया। अब चलिए फटाफट आपके अति लघु बहुविकल्पी प्रश्नों को हम लोग कर लेते हैं।
देखिए आपका पूछा है देखिए कि शांति शिक्षा के लिए आवश्यक क्या है। देखिए अलग से कक्षा की व्यवस्था या समस्त विषयों की कक्षा में दी या समस्त विषयों की कक्षा में दी जा सकती है। हिन्दी विषय की कक्षा उपयुक्त होगी, संस्कृत विषय की कक्षा उपयुक्त होगी, समस्त विषयों की कक्षा में दी जा सकती है। तो आपका देखिए ब ही हो जाएगा, देखिए सीधा बात आपका है। चलिए बढ़ते हैं हम लोग आगे की तरफ। आगे आपका देखिए पूछा गया था कि बच्चों को सुयोग्य नागरिक बनाया जा सकता है दोस्तों, तो गुणवत्तापूर्ण शिक्षण द्वारा। एक बात ध्यान रखिएगा, गुणवत्ता ही रहेगा तभी हो सकता है। आगे देखिए शांति के लिए शिक्षा नैतिक विकास के साथ उन मूल्यों, दृष्टिकोण और कौशलों के पोषण पर बल देती है जो सामंजस्य बैठाने के लिए आवश्यक है। तो कौन सा हो जाएगा दोस्तों आपका, देखिए प्रकृति और मानव जगत के बीच। किसके? प्रकृति और मानव जगत के बीच। आगे देखिए कि विश्व भारती की स्थापना की गई, तो विश्व भारती की स्थापना देखिए रविंद्रनाथ टैगोर ने किया गया। किससे?
रविंद्रनाथ टैगोर, ठीक है। आगे देखिए कि निम्नांकित में से कौन सा गुण व्यक्ति के पांच गुणों में शामिल है? सामाजिकता, एकाग्रता, पांच गुणों में देखिए निम्नलिखित में कौन सा गुण व्यक्ति के पांच गुणों में शामिल है? खुलापन। तो कौन सा देखिए आपका खुलापन आपका देखिए पांच गुणों में शामिल है। आगे देखिए, देखिए उ और अ बंधन का निर्माण होता है खोज से, प्रभाव से, अनुकूलन से। तो किससे होता है मेरे दोस्तों? अनुकूलन से होता है। ठीक है, चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन देखिए, शांति निकेतन और विश्व भारती की स्थापना की है तो किसने किया था दोस्तों? आप जानते हैं रविंद्रनाथ टैगोर ने। शांति निकेतन और किसका? विश्व भारती। आपका अति लघु में भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए है एक देखिए अगला कि निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र के सिद्धांत हैं? तो देखिए स्वतंत्रता, समाजवाद और समानता। कौन सा दोस्तों? स्वतंत्रता, समाजवाद और समानता। ये देखिए लोकतंत्र का क्या है आपका सिद्धांत है। आगे आपका है देखिए कि संयुक्त राष्ट्र संघ में शांति और अहिंसा के संस्कृति का अंतर्राष्ट्रीय दशक कब घोषित किया गया? कब दोस्तों? संयुक्त राष्ट्र संघ में शांति और अहिंसा के संस्कृति का अंतर्राष्ट्रीय दशक कब घोषित किया था? तो कब आपका हो गया था मेरे दोस्तों? 2001 से 2010 तक। कब से? 2001 से 2010 तक किया गया था। आगे आपका आ जाता है दोस्तों देखिए कि लोकतंत्र शासन वह प्रणाली जिसमें जनता का शासन जनता द्वारा और जनता के लिए होता था। ये आप लोगों का लिंकन ने कहा था, अब्राहम लिंकन ने कहा था। योग दर्शन के प्रणेता कौन से थे? महर्षि आपके कौन से थे दोस्तों? पतंजलि थे। कौन से थे? योग के दर्शन के प्रणेता पतंजलि थे। आगे देखिए तनाव प्रबंधन की तकनीक नहीं है कौन सा दोस्तों? सदैव चिंताग्रस्त रहना, ये आपका तनाव प्रबंधन की तकनीकी नहीं है। आगे देखिए आपका देखिए संयुक्त संघ की स्थापना क्या दोस्तों? संयुक्त संघ की स्थापना कब हुई? तो आपका 24 अक्टूबर 1945। अगला देखिए अष्टांगिक योग में सम्मिलित नहीं है। देखिए अष्टांगिक योग में देखिए प्राणायाम, आसन और ध्यान है, लेकिन विधि विधान तो आप लोगों का मैंने ऐसा नहीं बताया है। ठीक है दोस्तों, ये आपका स नहीं हो जाएगा मेरे दोस्तों। अगला है दोस्तों देखिए शांति शिक्षा के निहितार्थ में देखिए निहितार्थ हैं। शांति शिक्षा के निहितार्थ क्या है दोस्तों? तो क्या हो जाएगा देखिए लोगों की हिंसा का मार्ग चुनने के बजाय शांति का मार्ग चुनने के सशक्त बनाना, उन्हें शांति का उपभोक्ता बनाने के बजाय उसका सर्जक बनाना, तो अ प्लस ब दोनों हो जाएगा। सामाजिक विकास के अंतर्गत प्रक्रियाएं हैं। देखिए तो सामाजिक विकास के अंतर्गत क्या है दोस्तों आपका क्या हो जाएगा देखिए बालकों का सामाजिक रूप से अनुमोदित व्यवहार करना, अनुमोदित सामाजिक भूमिका करना, सामाजिक मनोविकृत विकास करना, उपर्युक्त आपका सभी हो जाएगा। इस तरीके से आपके देखिए व्यक्ति व्यक्तित्व को निखारने में बाधक तत्व, व्यक्तित्व को निखारने में बाधक तत्व कौन कौन सा होता है दोस्तों? दूसरों को सम्मान न देना, गाली देना, बात बात में झगड़ा करना, तो उपर्युक्त सभी हो जाएगा। व्यक्तित्व के गुण कौन सा है? ईमानदारी एवं कर्मठता, सहयोग एवं उपर्युक्त सभी ही हो जाएगा। देखिए आपका अब आपके देखिए सारी शिक्षा शांति के लिए ही है, सारी शिक्षा शांति के लिए यह कथन किसका है दोस्तों? तो यह जो आप लोगों का कथन है मेरे दोस्तों किसका है? गांधी का है, स्वामी विवेकानंद का है, मारिया मॉन्टेसरी का है। तो ये आपका किसका था? मारिया मॉन्टेसरी का था। तो इतना हम लोगों ने बहुत से बहुविकल्पी प्रश्नों को, अति लघु प्रश्नों को और लघुत्तरीय प्रश्नों को कर लिया मेरे दोस्तों।
उम्मीद है ईश्वर की कृपा रही तो यहीं से प्रश्न आप लोगों के आएंगे दोस्तों। फास्ट रिवीजन है तो फास्ट से ही बोलना पड़ता है, उसको समझाने का कोई वो बनता ही नहीं मेरे दोस्तों। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर करिएगा, नए होइएगा तो मनोबल बढ़ाने के लिए ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।